मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज तुलसी साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। तुलसी साहब का जन्म 1670 ईस्वी में हुआ और 1761 ईस्वी तक हाथरस और उसके आसपास तुलसी साहब नाम का अलख जगाते रहे। आज जो संत मत के रूप में परंपरा भारत में प्रचलित है, उसका उद्गम तुलसी साहब को कह सकते हो। कहते हैं तुलसी साहब, अरे देख निहार बाजार है रे, जग बीच न काम कोई आवता है। बहुत सुंदर उपमा दे रहे हैं। जैसे हाट लगता है, बाजार लगता है। अब तो शहरों में शहर बस गए हैं, बड़ी बड़ी दुकानें हो गई हैं, मॉल खुल गए हैं, लेकिन अपने ज़माने की वो बात कर रहे हैं कि जहाँ गांव में हाट लगता है और गांव के लोग आते हैं, दुकानदार भी कहीं और से आते हैं, दुकानें सस्ती हैं और शाम होते होते दुकानदार भी वापस चले जाते हैं और जो ग्राहक आते हैं वे भी वापस चले जाते हैं। वैसे ही कह रहे हैं कि जो जगत जो है एक हाट की तरह है, एक बाजार की तरह है, एक मेले की तरह है। यहाँ सब लोग आए हैं लेकिन कोई यहाँ स्थिर रहने के लिए नहीं है। जीवन की सांझ होगी और सब अपने अपने घर वापस चले जाएंगे। शिवलोक से, आत्मलोक से, जहाँ से सब लोग आते हैं फिर वहीं चले जाते हैं। अरे देख निहार बाजार है रे, निहारना कह रहे हैं, ध्यान से देखने को कह रहे हैं, चिंतन और मनन करने को कह रहे हैं। अरे देख निहार बाजार है रे और जग बीच न काम कोई आवता है। यहाँ कोई भी तुम्हारे काम नहीं आएगा, महाजीवन का सहचर कोई भी नहीं होगा, महाजीवन के साथ कोई नहीं चलेगा, सब अपने अपने घर चले जाएंगे। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, तेरे काज ना गृहराज माल। तुम घर बनाओ, मकान बनाओ, तुम राज्य को बढ़ाओ, तुम संपत्ति को बढ़ाओ, ये सब मृत्यु की बेला में सब यहीं छूट जाते हैं, कोई भी काम आता नहीं। क्योंकि तुम जो जीवन समझते हो वह तो महाजीवन का एक टुकड़ा है। असली बात है कि वही सार्थक है जो तुम्हारे महाजीवन की पूंजी बनता है। जो यहीं छूट जाए, जो तुम्हारे महाजीवन का सहचर नहीं हो, तो कैसे कह सकते हो कि वो तुम्हारे काम आ रहा है। तेरे काज ना बिखै जंजाल। और जो इतने विषय भोग तुम कर रहे हो, तुम अभी से आंख बंद करके देखो कि क्या जो भोग तुमने किए उसका कोई भी सुख आज बचा है। तो फिर मृत्यु की बेला में जब देखोगे कि जो भी तुमने भोग किए हैं उसका कोई भी रंच मात्र सुख मृत्यु की बेला में बचता नहीं है। तो उसी बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि तेरे काज ना बिखै जंजाल, यह भी, यह विषय भोग, इसका भी सुख तुम्हारे साथ चलने वाला नहीं है। और ईसट मीत जान सब छले, जिनको तुम इष्ट कहते हो, मित्र कहते हो, वो भी एक छलावा ही है, क्योंकि सब मुसाफिर हैं यहाँ। और हरि हरि नाम संग तेरे चले। कोई भी इष्ट, कोई भी मित्र, कोई भी परिवार का सदस्य तुम्हारे महाजीवन के साथ चलता नहीं है। बस हर हर नाम संग तेरे चले। ये जो गोविंद के नाम की पूंजी है, ये गोविंद के नाम के सुमिरन से जो आनंद अर्जित करते हो, बस यही तुम्हारे साथ चलता है और अगले जीवन में धरोहर की तरह तुम्हें वापस मिल जाता है। कहते हैं तुलसी साहब, सुत मात पिता नर नार त्रिया, देख अंत को संग न जावता है। कहते हैं जरा विचारो, जरा सोचो, बेटा है, माँ है, पिता है और जो भी सखा संबंधी हैं, पत्नी है, देख अंत को संग न जावता है। मृत्यु की बेला में कोई किसी के साथ जाता नहीं है, अकेले ही जाना है तुमको और नाम की पूंजी के साथ जाना है। जिसके लिए संत कीनाराम कह रहे हैं, अब मन ले लो हरि का नाम। अगर इतनी बात समझ में तुमको आ जाए कि ये बाजार है, हाट है, मेला है, कोई किसी के संग जाता नहीं, तब तुम्हारे भीतर एक प्रज्ञा का जन्म होना चाहिए कि अब मन ले लो हरि का नाम। अब कम से कम हरि के नाम को जानो और हरि के नाम के सुमिरन का आनंद लो, क्योंकि आनंद ही तुम्हारी पूंजी है। सुख संपत यह चार दिना के, जितना भी सुख या धन है तुम्हारे पास, याद रखना बस चार दिनों की ज़िंदगी है। क्या फ़र्क पड़ता है कि तुम चालीस साल जिए कि अस्सी साल जिए, देखते देखते वक्त बीत जाता है। और को न आवत काम, कोई भी तुम्हारे काम आता नहीं। मृत्यु की बेला में तुम्हारा कोई सहचर होता नहीं है। और हित मित उत को संग न जाइए, कोई तुम्हारा हितैषी है, मित्र है, कोई भी तुम्हारे साथ जाता नहीं। और सुत बनिता धन धाम, तुम्हारा बेटा हो, पत्नी हो, धन हो, मकान हो, ये सब यहीं के यहीं छूट जाते हैं। कोई भी तुम्हारे महाजीवन का सहचर नहीं होता। और राम किना सतगुरु शरण पा और नाथ लहया विश्राम। तो क्या करना है? और सारे संत इस बात को कहते हैं, हमें चेताते हैं कि राम किना सतगुरु शरण पा, बस एक ही काम करो, सतगुरु को खोजो और सतगुरु को पा करके उसके चरणों में विश्राम लो, उसकी शरण में आ जाओ। और फिर क्या करो, सतगुरु से तुम्हें उस प्रभु का भेद मालूम पड़ता है, उस नाथ का, स्वामी का भेद मालूम पड़ता है। तो फिर क्या करना है, नाथ लहया विश्राम, अनहद में विश्राम, उस गोविंद में विश्राम करो, उस गोविंद के सुमिरन का आनंद लो। कहते हैं तुलसी साहब, तुलसी विचार जम फांस है रे। तुलसी साहब कहते हैं कि विचारो सही, ये मृत्यु की याद करो और तब एक बोध पैदा होता है कि क्षणभंगुर है जीवन, देखते देखते ये जीवन नष्ट हो जाता है। इसके पहले कि जीवन की सांझ आ जाए, नाम की पूंजी अर्जित करने में, जीवन को आनंदित करने में, जीवन को प्रेम से भरने में, करुणा से भरने में, आत्मविकास में फिर तब तुम समय को लगाते हो। तुलसी विचार जम फांस है रे, विधि बांध के काल चबावता है। कहते बींद बांध करके काल तुम्हें खा जाता है, रोगों से आक्रांत करके, कभी किसी दुर्घटना से, एक न एक दिन काल तुम्हें खा जाता है। और इसके पहले कि काल आ जाए और तुम्हारी जीवन लीला समाप्त कर दे, प्रज्ञा इसी बात में है कि जीवन रहते रहते जो हमारा मिशन है, और क्या मिशन है? आत्मविकास, अपने को प्रेम से भरना, आनंद से भरना, करुणा से भरना, ताकि हम अमर लोक के वासी हो जाएं, जहाँ पर हमारा असली धाम है। अगर ये प्रज्ञा जग जाए कि एक दिन मृत्यु आएगी, तो फिर तुम देखोगे कि इस बाजार में, इस हाट में जो तुम इतना रस लेते हो, वह रस खो जाता है और सारा रस भीतर हो जाता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, काल हमारे संग रहे और कस जीवन की आस। दिन रात मौत सिरहाने खड़ी है और कैसे तुम ऐसा सोच लेते हो कि ये जीवन सतत चलता रहेगा। और दिन दस नाम संभाल ले, जब लगी पिंजर सांस। जब तक जीवन है, जब तक सांसें चल रही है, बस इस नाम को, इस ओंकार की जो पूंजी है, जो नाम का खजाना है, बस इसको संभाल लो, इसको बढ़ा लो, इस पूंजी को और बढ़ाओ जरा, ताकि ये, यह नाम की पूंजी ही असली आनंद है, यह नाम की पूंजी ही असली प्रेम है। इस नाम से ही प्रेम पैदा होगा, इस नाम से ही आनंद पैदा होगा, यह नाम का सुमिरन ही तुम्हें परम आनंद में ले जाएगा। कहते हैं तुलसी साहब, हाय हाय जहान में मौत बुरी। याद रखो जरा, ये मौत जो है तुमसे सब कुछ छीन लेती है। और अगर इसकी याद करो, संत तुम्हें डरा नहीं रहे हैं, संत तुम्हें समझा रहे हैं। संत ये नहीं कह रहे हैं कि मौत से डर करके ज़िंदगी को जियो, सिर्फ ये कह रहे हैं कि मौत की याद करोगे तो एक एक जो बाहर संसार की ओर तुम्हारी चेतना भाग रही है, जो तुम संसार में उलझ रहे हो, जो माया में उलझ रहे हो, बस इससे मुक्त होकर के भीतर प्रभु में तुम्हारा रस पैदा होगा। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, चार दिना की है जिंदगानी, मरना है सबका, और कहे कबीर सुनो भाई साधो, और गाफिल है कब का। चार दिन की जिंदगी है, फिर भी आदमी कितना मौत से बेखबर होकर के जीता है। कहते हैं तुलसी साहब, काल जाल से रहन नहीं पावता है। आज तक कोई काल के जाल से छूट नहीं पाया, न कभी छूट पाएगा। इसलिए अगर मृत्यु का बोध हो, डर नहीं, मृत्यु का बोध हो, तो परमात्मा में तुम्हारी गति होनी शुरू हो जाती है, परमात्मा की ओर तुम्हारे कदम उठने शुरू हो जाते हैं। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, झूठे सुख को सुख कहे और मानत है मनमोद।
ये जो विषयों का सुख है ये असली सुख नहीं है। भले इसमें बड़ा लोग मनोरंजन महसूस करते हैं, सुख महसूस करते हैं, ये जगत चबेना काल का कुछ मुख में कुछ गोद। ये जो संसार का जो सुख है, संसार में हम सब रहते हैं, यह काल के चबेने हैं। जैसे चबेना आता है, बस ऐसे ही समझ लो कि काल चबेने की तरह हमें खा जाता है। बस मृत्यु बोध बना रहे तो जीवन संवर जाता है। कहते हैं तुलसी साहब, दिन चार संसार में काम कर ले, फिर जाल के खा के मिला होता है। कर लो जो करना है चार दिन, लेकिन अंत में ये काया माटी में मिल जाती है और जल करके राख हो जाती है। जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, यहाँ तो रही हो दुई चार दिन, अंत कहाँ कहाँ जाना। बस दो चार दिन की बात है, फिर बताओ अंत कहाँ जाना है। उसी आत्मलोक में जाना है जहाँ से हम आए हैं, उसी शिवलोक में जाना है जहाँ से हम आए हैं। और जो जो आवा रहे न कोई, और सबका भयो चलाना। इतने लोग आए लेकिन संसार में कोई अजर अमर होके रहा नहीं, तो फिर मृत्यु बोध क्यों नहीं पैदा होता। कहते हैं तुलसी साहब, फिर जाल के खाक मिला होता है और फिर ऐसे ही हमारी यात्रा श्मशान की ओर हो जाती है, जहाँ जला दिया जाता है इस काया को। इसलिए मृत्यु बोध बहुत ज़रूरी है ताकि परम जीवन उपलब्ध हो जाए। जैसे मिर्दाद कहता है कि जीने के लिए मरो, उस मृत्यु को याद रखो और फिर देखो कि जीवन परम जीवन में ढल जाता है। जिसके लिए पलटू साहब कहते हैं, पकड़िले शब्द जिन तो ही पैदा किया, उस ओंकार को पकड़ो जिससे हमारा जन्म हुआ है, और सब होएंगे खाक माटी, बाकी सब तो खाक में मिल जाता है। और दास पलटू कहे देख संसार गति, और बिना निज नाम ना ही कोई साथी। देख लो संसार को ठीक से, बिना ओंकार के, बिना नाम के कोई भी तुम्हारा सहचर नहीं होता। तुलसी साहब कहते हैं, तुलसी कर ख्वाब का जवाब दूरी, ये सपनों का जाल हम बुनते हैं, ये कामनाओं का जाल जो बुनते हैं, इससे मुक्त हो जाओ। जिसके लिए अष्टावक्र जनक से कहते हैं, मुक्ति यदि चाहते कामना से बचो, विष समझकर विषय वासना को तजो। ये जो विषय सुख है ये विष की तरह है, इसको दूर करो, इससे मुक्त हो जाओ। बल्कि कामना से मुक्त होना ही असली मुक्ति है। कहते हैं तुलसी साहब, लख लाभ जो यार को पावता है, बस एक ही लाभ है, नाम का लाभ। जरा इसको समझो, इसको देखो। और लख लाभ जो यार को पावता है, जिसने अपने यार को पाया, प्रभु को पाया, वही समझता है कि ओंकार का क्या लाभ है, ओंकार का क्या उपयोग है। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, सबे थोक पराप्ते जे आवे एक हथ। बस एक नाम अगर हाथ में आ जाए तो थोक की तरह सारे सुख तुम्हारे हाथों में आ जाते हैं। इसलिए तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, नाम की पूंजी प्राप्त करो, नाम का रहस्य प्राप्त करो और नाम के सुमिरन में जीना शुरू करो। एक मृत्यु बोध बना रहे ताकि जीवन संसार में उलझे नहीं। यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Now Bless.